अस्सलाम वालेकुम। आज मैं शेयर कर रही हूँ Sevai Recipe। ये बहुत ही इजी रेसिपी है, एकदम इजी वे से मैं बनाना सिखाऊंगी। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बनाना बिल्कुल आसान है। आज़मगढ़ में लगभग सभी के घरों पे इसी तरह की बनाई जाती है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आएगी तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसको बनाने के लिए मैंने दो किलो फुल क्रीम milk लिया है, मैंने अमूल का लिया है, आप कोई भी ले सकते हैं, बस फुल क्रीम milk होना चाहिए इसके लिए। मैंने एक बड़ी पतीली ली है, इसी में मैं सेवई के लिए चाशनी तैयार करूँगी। मैं पूरा 2 लीटर milk ले लेती हूँ और उसे उसी पतीली में पलट लेती हूँ। उसको लेने के बाद फिर हम sugar लेंगे। 2 लीटर milk में 2 किलो मैं sugar ऐड करूँगी। ये 250 ग्राम का मग है, मैं 8 मग इसमें लेती हूँ। टोटल मेरी 2 किलो चीनी है। इसको डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे कि जो तली में बैठी हूँ मिक्स हो जाए milk में। फिर उसके बाद मैं चाशनी पकने के लिए इसे गैस के फ्लेम पर रख देती हूँ। गैस का फ्लेम मेरा एकदम हाई है। अब हम इसे बॉयल होने तक पकाएंगे। जब ये बॉयल होना शुरू हो जाएगा तब मैंने इसमें फिटकरी का एक छोटा टुकड़ा डाल दिया है। जैसे ही हम फिटकरी का ये टुकड़ा डालेंगे दूध हमारा फट जाएगा। अगर आपके पास फिटकरी नहीं हो तो आप लेमन जूस ही यूज करिए। देखिए दूध एकदम अच्छे से फट गया है। अब हम इस शीरे को आधा घंटा और पकाएंगे। हमें 2 तार की चाशनी तैयार करनी है। अब एक साइड हम इसको पकने के लिए रख देते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम कर दिए हैं। अब मैं दूसरा बड़ी पतीली लेती हूँ, इसमें मैंने ghee डाला है। जब ghee गर्म हो जाएगा तो मैंने पहले से काजू कट करके रखे थे। बादाम को मैंने गर्म पानी में बॉयल होने के लिए रख दिया था, उसे का छिलका निकाल के उसे भी मैंने कट कर लिया है। अब दोनों को मैं उसी ghee में फ्राई कर लेती हूँ। 3-4 मिनट के बाद फिर मैं इसमें जब ये अच्छे से फ्राई हो गया, तब मैंने इसमें coconut ऐड किया है। मैंने इसे छील लिया था पहले, फिर इसको बाद मैंने इसे ग्राइंडर में पीस लिया एकदम बारीक। अब उसी घी में मैं इसे भी फ्राई कर लेती हूँ दो तीन मिनट के लिए। उसके बाद मैंने makhana लिया है। इसे भी मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में आप काट कर सकते हैं, कट कर लें, या फिर उसी ग्राइंडर में थोड़े से पीस लीजिए। एकदम बारीक नहीं करना है मखाने को। उसी घी में हम इसे भी फ्राई कर लेंगे। फिर उसके बाद हम सारे मेवे को निकाल लेंगे जब अच्छे से हो जाएगा। अब फिर मैंने ghee लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो तीन सफ़ेद इलायची, दो तीन लौंग। जैसे ये चटकने लगेगा, मैंने सेवई ली है। ये मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाती है। ये एकदम वाइट रहती है। हम इसे गैस के फ्लेम पे, एकदम स्लो फ्लेम पे हम इसे पहले से खूब भून लेते हैं। जब इसका कलर चेंज हो जाता है, गोल्डन होना शुरू हो जाता है, तब हम इसे निकाल के एक छन्नी से छान लेते हैं। ghee में मैंने sevai डाल दी है और उसे खूब अच्छे से दो तीन मिनट तक भून लिया है। उसके बाद जो मैंने मेवे भून कर रखे थे अलग से, उसे ऐड कर दिया है और इसे भी खूब अच्छी तरह से खूब फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे दोनों को साथ में। उसके बाद मैंने अब जो चाशनी तैयार करके रखी थी, उसे हम ऐड कर देंगे sevai में। चाशनी डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छे से चला देंगे कि अच्छे से मिक्स हो जाए sevai सारी चाशनी में। ये देखिए हमारी कितनी अच्छी खोएदार sevai तैयार हुई है। अब हम इसे ढक कर रख देंगे। हमें अब इसे पकाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चाशनी हमारे अच्छे से पहले ही तैयार हुई थी। अब फिर हम इसे सर्व कर लेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी sevai की। अगर पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में बाकी सब लिख दिया है। अल्लाह हाफिज़।